तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, जो जो CISF की ओर से नई भर्ती आ रही है, इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जे भी आउट हो चुका है। साथ में आप देख सकते हैं जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है Application Form को फिल करने के लिए, वो मांगी गई है टेंथ क्लास पास, यानी कि आपके पास कम से कम दसवीं पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो CISF की ओर से नई भर्ती आ रही है, रिक्रूटमेंट आ रही है, इसकी जॉब की डिटेल्स के बारे में। इस वीडियो में हम इस भर्ती से जुड़ी सभी इंपॉर्टेंट डिटेल्स के बारे में बात करेंगे कि आपको कौन-कौन सी पोस्ट्स देखने के लिए मिलेगी, कितनी वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी, आपको सैलरी कितनी दी जाएगी इस जॉब में, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है अगर आप इस जॉब में अप्लाई करना चाहते हैं। ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो भर्ती आ रही है, जो CISF की ओर से सीधी भर्ती आ रही है, इन सब चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो CISF की ओर से भर्ती आ रही है इसकी मंथली सैलरी के बारे में। तो अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी दी जाएगी आपको इस जॉब में, वो दी जाएगी पंद्रह हज़ार से लेकर अड़तालीस हज़ार तक आपको मंथली सैलरी इस जॉब में मिलेगी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन में। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपके पास कम से कम टेंथ क्लास पास यानी कि दसवीं पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो ये बात होगी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में। तो जो आपकी एज मांगी गई है वो आप 18 ईयर से अबव होने चाहिए, लेकिन 30 ईयर से बिलो होने चाहिए। और कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां रिलैक्सेशन भी रखी गई है, जैसा कि जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं उनके लिए थ्री इयर्स की रिलैक्सेशन रखी गई है, और जो कैंडिडेट एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं उनके लिए फाइव ईयर्स की रिलैक्सेशन आपको एज लिमिट में देखने के लिए मिलेगी। तो ये बात होगी एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो इस जॉब में जो सिलेक्शन होगा वो कैसे होगा, तो सबसे पहले तो आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा, उसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा। और अगर अभी आप इन सभी टेस्ट में क्वालिफाई कर लेते हैं तो लास्ट में आपकी एक फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। और अगर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है तो लास्ट में आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी आपकी ज्वाइनिंग के लिए। तो इस तरह से इस जॉब में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू नोटिफिकेशन आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं जो जो CISF की ओर से भर्ती आ रही है इसकी जॉब की डिटेल्स के बारे में। तो इसमें जो आपको टोटल नंबर ऑफ पोस्ट्स देखने के लिए मिलेंगी वो मिलेंगी 535 पोस्ट्स, यानी कि 535 पोस्ट्स आपको इस जॉब में देखने के लिए मिलेंगी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि आपको कौन कौन सी पोस्ट्स इस जॉब में देखने के लिए मिलेगी। तो इसमें electrician, fitter, mechanic motor, machinist and mechanic, electronic mechanic, boiler and turner, draughtsman and instrument mechanic, इस तरह से आपको काफ़ी सारी पोस्ट्स इस जॉब में देखने के लिए मिलेगी। और जो टोटल वैकेंसी CISF की ओर से निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है 535 वैकेंसी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो इसकी जो स्टार्टिंग डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो स्टार्ट हो चुकी है, यानी कि इसके एप्लीकेशन फॉर्म लगना स्टार्ट हो चुके हैं। और जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो है 23 ऑफ सितंबर 2021, यानी कि 23 सितंबर 2021 तक इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो भरे जाएंगे। और जो अप्लाई मोड होगा वो ऑनलाइन होगा, आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं इस जॉब में तो आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए। तो सबसे पहले तो आपके पास date of birth proof certificate होना चाहिए, जैसा कि 10वीं पास की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। सेकंड नंबर पे आपके पास 10वीं पास की मार्कशीट या डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए, जिस ट्रेड में आप अप्लाई करना चाहते हैं उसका आईटीआई होना आपके पास कंपलसरी है, इसके बिना आपका एप्लीकेशन फॉर्म नहीं फिल होगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो आपके पास अगर कोई अदर क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस है आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। आपके पास अपना आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, इनमें से एक होना चाहिए। अगर आप एस सी, एस टी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास अपना कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। आपके पास अपने 4 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होने चाहिए लाइट कलर बैकग्राउंड में, और इसके साथ साथ सिग्नेचर भी आपके पास होने चाहिए। तो अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं इस जॉब में। इसके बाद अगर हम बात करें कि अप्लाई आपको कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए सबसे पहले तो आपने ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद आपने अपना अकाउंट बना लेना है ईमेल एंड पासवर्ड यूज़ कर कर। उसके बाद आपने अकाउंट में लॉगिन हो जाना है आपने। इसके बाद आपने अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सही से फिल करना है और ध्यान रखना है कि उसमें कोई भी मिस्टेक ना हो। उसके बाद आपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैंने ऊपर बताए हैं वो सभी डॉक्यूमेंट्स आपने अपने अकाउंट में अपलोड कर देने हैं। उसके बाद आपने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो लास्ट डेट से पहले पहले सबमिट करवा देना है और लास्ट में आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट निकाल लेना है। तो इस तरह से जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म की फीस के बारे में, तो अगर आप जनरल या ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन फीस लगेगी वो लगेगी टू हंड्रेड रुपीज़। लेकिन अगर आप E W S, S C, S T या फीमेल कैंडिडेट्स हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन फीस लगेगी वो आपकी कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगेगी एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। और जो पेमेंट मोड होगा वो ऑनलाइन होगा, आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे और आपको ऑनलाइन ही अपनी एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस पे करनी होगी। तो आप 23 सितंबर 2021 से पहले पहले अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, जो इंडियन आर्मी की ओर से नई भर्ती आ रही है, अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी हुई तो आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं। इसमें जो आपको मंथली सैलरी दी जाएगी वो दी जाएगी 32,000 यानी कि 32,000। और जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो मांगी गई है 10वीं पास, आपके पास कम से कम 10th पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। और एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए आपकी कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगेगी। जो इंडियन आर्मी की ओर से सीधी भर्ती आ रही है, मेल एंड फीमेल दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप स्क्रीन पे वीडियो आ रही होगी, आप वहां पे क्लिक करके इस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो, और अगर वीडियो अच्छी लगे और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।